Common potential का मतलब है जैसे मान लो अलग अलग वोल्टेज तक चार्ज capacitor को आपस में आप कनेक्ट कर देते हो पैरेलल में। कैसे कनेक्ट कर दिया? पैरेलल। अच्छा एक चीज बताओ, पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या चीज सेम रहेगी? पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या चीज सेम होती है हमेशा? Potential डिफरेंस सेम होता है। मान लो ये वाला capacitor V1 voltage तक चार्ज है, ये V2 voltage तक चार्ज है, तो क्या दोनों पे फाइनली Potential सेम हो जाना चाहिए? क्योंकि ये पैरेलल में कनेक्टेड है। अलग अलग वोल्टेज तक चार्ज करके और इनको आपस में कनेक्ट कर दिया, ठीक है, एक को V1 voltage तक, एक, एक को V2 voltage तक। तो जैसे ही आप इनको पैरेलल में कनेक्ट करोगे, इन पे Potential डिफरेंस की वैल्यू क्या हो जानी चाहिए? सेम। लेकिन इनको कनेक्ट करने के दो तरीके हो सकते हैं। एक तरीका ये है कि दोनों की पॉजिटिव प्लेट को एक साथ कनेक्ट कर दिया और नेगेटिव प्लेट को एक साथ कनेक्ट कर दिया, एक तरीका ये है। एक तरीका ये है कि एक capacitor की पॉजिटिव प्लेट को दूसरे की नेगेटिव प्लेट से कनेक्ट कर दिया और पहले की नेगेटिव प्लेट को दूसरे की पॉजिटिव प्लेट से कनेक्ट कर दिया, तो ये उल्टा कनेक्ट हो गया इस बार। तो ये दो तरीके हो सकते हैं पैरेलल में कनेक्ट करने के। लेकिन ये चीज़ कंफर्म है कि अगर आप अलग-अलग वोल्टेज तक चार्ज capacitors को पैरेलल में लगाओगे तो डेफिनेटली उन पे फाइनल जो Potential होगा या Potential डिफरेंस होगा वो दोनों पे बराबर आ रहा होगा, है ना। ठीक है, अब ये कितना होगा, मतलब ये जो common Potential है ना, ये जो आ चुका होगा इन दोनों पे, ये किसके बराबर होगा? Common potential V equal to, अब देखो capacitor के लिए V equal to क्या होता है? Q बाई C होता है, है ना। Q नेट C नेट लिख दो बस, फॉर्मूला वही है। V equal to Q by C upon use करते ही हमेशा capacitor के लिए। तो दो अलग-अलग वोल्टेज तक चार्ज capacitor को पैरेलल में लगाओगे तो V equal to क्या बनेगा? Q अपॉन C ही फॉर्मूला रहेगा, बस Q net upon C net लिखना है। Q net का मतलब क्या होता है? टोटल चार्ज। तो मैं इसको लिख देता हूँ Q one plus Q two. अच्छा Q one plus Q two क्यों लिखा? क्योंकि पॉजिटिव पॉजिटिव कनेक्टेड है, नेगेटिव नेगेटिव कनेक्टेड है, तो चार्ज का कोई लॉस नहीं होगा, ऐड होगा चार्ज। सी नेट का मतलब है C one plus C two, यानी टोटल कैपेसिटेंस। अच्छा Q को जैसे Q one है, हाँ Q one को आप क्या लिख सकते हो? C one V one. Q two को क्या लिख सकते हो? सी टू वी टू। तो इसी फॉर्मूले को क्या आप ऐसे कन्वर्ट कर सकते हो, C one V one plus C two V two upon में C one plus C two. अरे लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हो ऐसा? अच्छा ये वाला जो केस है इसमें क्या करोगे ये बताओ मेरे को, तब मैं मान जाऊंगा कि हाँ भैया आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। दूसरे वाले कॉम्बिनेशन के लिए V equal to क्या होगा? फॉर्मूला वही रहेगा, Q net upon C net. Net का मतलब टोटल। Q net क्या लिख दूं? Q one minus Q two क्यों? क्योंकि पॉजिटिव प्लेट नेगेटिव से कनेक्ट हो गई तो चार्ज कैंसिल होगा, तो क्या लिखना पड़ेगा? Q one minus Q two. क्या नीचे भी C one minus C two करना है क्या? कैपेसिटेंस हमेशा ऐड होता है, कैपेसिटेंस कभी भी माइनस नहीं होगा, ध्यान रखना है। तो C one V one minus C two V two divided by क्या कर दूं? C one plus C two. अरे आया कि नहीं आया?
ये लो जी, तो ये अपने पास में फाइनल आंसर आ गया। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि जो common Potential capacitors के ऊपर आएगा उसका फॉर्मूला क्या होगा, V equal to Q net upon C net. बस ये याद रखो आप।